अब आईए आपको डिराइट करते हैं एक रिलेशन, ग्रोथ आफ करेंट इन एलाज सर्कीट, हमने बदा है कि जैसे ही मैं सर्कीट को हम स्विच ओन करते हैं, एलाज सर्कीट को, तो क्या होता है, जो इंडुक्टर होता है, इस इंफानाइट रेसिस्टेंस, और इसमें करें करने लगता है, तो आईए हम देखते हैं कि किसी स्टर्ट आफ टाइम, ट्रॉंसें स्टेट के हम बात करते हैं, जब तक करेंट जिरो से मैक्सिमम हो रही होती है, कि वह लिए इस प्रियोट की बात करेंगे, हम स्टिडी स्ट की कोई बात नहीं करेंगे इसमें, क्योंकि य मैंने EMF के सेल साइज को जोड़े हुए हैं, राइट, शुरू में हम कहा कहते हैं, कि स्टू को हम open रखते हैं, और S1 को close किये, राइट, जैसे हमारा स्टिंग क्या है, S1 is close, S1 closed, and S2 open, तब क्या होगा, S2 तो open है, तो यह सर्किट बेकार है, राइट, S2 open है, तो यह सर्किट बेकार है, मतलब जब यह open है, तो यह बेकार है, और यह क्या हो जागा, यह ऐसे connect करने लेगा, तो क्या होगा है हैं, पर देखिए, अब यह इधर से current flow करेगी सर्किट में, सपोर्च किसी instant of time में current आई है, यह आई करें जाएगी इस resistance से, और इस inductor स से, और इतरा से यह सर्किट को पूरा करेगी, अब देखिए, अब यहाँ पर अगर हम क्रिचोप्स लोड लगाते हैं, तो हमारा क्या होगा, देखिए यहाँ पर यह applying क्रिचोप्स ला, आप इसको लिखते रहें, तो क्या हो जाएगा, E, जिस E, और current के डाइक से में जाता है, potential drop, कम होता है, तो E minus IR, current के डाइक से में IR negative होता है, और देखिए current का growth हो रहा है, current का growth होता है, तो क्या होगा, induced current, main current का approach करेगी, इसके इसके across your voltage होगा, L into Di by DT, तो O भी negative होगा, minus L into Di by DT, right, Di by DT, अभी होगा, यही सोसे जाए, now this must be equal to zero, देखिए ध्यान से समझे के applying की चोप्सला, जैसे इस switch को हमने on किया, तो मानने कि किसी instant of time में, during transient state की बात आई है, किसी instant of time T में current circuit में आई है, और यह resistance और index time दोनों से ओकर करके जाएगी, तो simply हम applying की चोप्सला, आप यहाँ पर रहें देखिए, applying की चोप्सला, we have E minus IR minus L, Di by DT is equal to zero, तीक है, अब देखिए, इसको हम लोग variable से परेबल की बात करेंगे, तो क्या हो जाएगा, अब देखिए, इसको simply करें, यह zero है यहा आता है, कि इसको, Di को और I को एक तरफ कर लगते हैं, तो क्या हो जाएगा, अगर यह देखिए, इसको हम लिख रहें देखिए, और यह उपर हो जाएगा, परले right side में हम लिख रहे हैं, इसको देखिए, Di upon, यह जाएगा, तो नीचे चला जाएगा, देखिए, तो क्या हो अब DT को इज़र लाएगा, तो कितना हो जाएगा, इस विल भी DT by L, यह DT by L हो जाएगा, अब चलिए, अब इसको इंटिग्रेट करते हैं हम, हमारा अच्छा है, कि at T is equal to 0, current in this circuit क्या है, 0 है, at T is equal to 0, I कितना है, 0 है, अमालत है कि at T is equal to T, at T is equal to 2, current I है, वो I है, current in this circuit is I, अब अच्छल के at T, at any time T, current in this circuit is I, ऐसे लिखना अच्छा नहीं लगता है, current in circuit is I, right, तो limit क्या हो जाएगा, integration का limit क्या हो जाएगा, देखिए, इसको जब integrate करेंगे हम, तो क्या हो जाएगा, at T is equal to 0, इधर में T का है, T का 0 हो गया limit, और यहाँ क्या हो गया, I भी 0 है उस समय, और किसी instant of time T में current कितनी है, यहाँ पर I है, तो यह limit हो गया, अब इसको solve कर जाना है, अब आई यह इसको solve करता है, देखिए, D I by यह, इसको integrate करेंगे, यह बहुत simple है, तो क्या हो जाएगा यह, देखिए, L N, L N, E minus I R, E minus I R, और देखिए, I का coefficient क्या है, minus R, तो minus R से divide करेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, relations, D I minus 1 by R, तो यह क्या हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, तो फे देखिए, simply 1 by L तो constant है ही तो dt का ही डिवा संटी होगा और t minus 0 t हो जाएगा तो यह अफ़ा हो जाएगा अब देखिए अब यह minus 1 by R यहाँ है तो इसको right side में ले जाएगे तो कितना हो जाएगा simply हो जाएगा R यहाँ पर चला जाएगा minus R यह हो जाएगा minus R और यहाँ से यह minus 1 by R cancel हो जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा minus R by L T अब चलिए इसको lower limit पहले इसको आप सोल कर लेते हैं आपर तो क्या हो जाएगा पहले upper limit तो क्या हो जाएगा और LN देखिए upper limit आई लगाएगे तो यह कितना हो जाएगा E minus I R E minus I R और minus lower limit तो कितना हो जाएगा LN lower limit में I zero करेंगे तो ही हो जाएगा LN E is equal to कितना हो जाएगा minus R by L into T अचाए log M minus log N क्या हो करें? log M by N तो यह हो जाएगा simply this is LN E minus I R divided by E is equal to minus इसको R by L into T कर सकते हैं और जखिए यह से लोग अटा रहे हैं तो लोग अटा रहे हैं तो क्या हो जाएगा? जखिए लोग अटा रहे हैं तो E minus I R by E अब इसको हम लीच सकते हैं लोग भी अटा रहे हैं और इसको simplify भी कर रहे हैं तो E by E क्या हो जाएगा? 1 minus और यह कितना हो जाएगा? I R by E 1 minus I R by E this will be equal to E to the power कितना हो जाएगा? जखिए आपद? E to the power minus R by L into T यह एक्स्प्रेशन आगे हमारा है पर और इसी को simplify करेंगे तो क्या हो जाएगा? देखिए 1 minus यह एक्स्प्रेशन इधर आजाएगा यह जाएगा तो plus हो जाएगा तो I is equal to और I is equal to देखिए हाँ सही करेंगे यह जाएगा तो क्या हो जाएगा? देखिए I R by E is equal to 1 minus इतना हो जाएगा? तो यह हो जाएगा कितना? 1 minus 1 minus E to the power कितना हो जाएगा? और देखिए इसको हम यह लिख सकते हैं minus R by L into T अभी लिख रहे हैं और यह कितना हो जाएगा? E by R E by R तो यह हो जाएगा हमारा एक्स्प्रेशन इस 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 एक्स्प्रेशन I is equal to E by R E by R 1 minus E by E power minus R by L into T अब देखिए अब इस सर्किट को थोड़ा सा और हम एनलाइज कर रहे हैं आपर यही पर थोड़ा सा हम एनलाइज कर रहे हैं देखिए आपर एक्स्प्रेशन हो गया हम एनलाइज अब इसको और सिंप्लिफाइ करेंगे तो क्या हो सकता है कि I is equal to E by R E by R is maximum current in the circuit जब इनलाइज जिरो रेशन सफर करेगा तो क्या होगा है T is equal to infinity यह हो जाएगी E by R क्या होगा है T is equal to infinity तो इसको हम I not लिख सकते हैं I is equal to I not 1 minus 1 minus E to the power minus T by Tau ऐसे लिख सकते हैं इसक्ष्डेशन को where I not क्या हो जाएगी where I not is I max which is equal to E by R E by R I not is equal to E by R at T is equal to infinity T is equal to infinity per current का भव भी है और इसको आम रप अलसे करें This is also called, also called steady state current Steady state current, ठीक है Or maximum current, steady state current और maximum current of circuit maximum current of the circuit EYR is maximum current in the circuit maximum current in the circuit और इसको हम लोग steady state current भी बोलते हैं आप देखिए एक बहुत interesting expression हा रहा है आसे थोड़ा सा circuit को हमें like करेंगे कि circuit का growth कैसे होता है, circuit में current का growth कैसे होता है अब देखिए आपर एक चीज यहाँ पर हमने क्या रखा था कि यह टाउ क्या है and and टाउ क्या है, देखिए आपर टाउ का value हमने क्या रखा था L by R टाउ is equal to L by R देखिए आपर T टाउ का देखिए आपर में आड था, निचे में रेल था तो टाउ यह पर L by R हो जाएगा देखिए आपर since टाउ is equal to L by R has dimension of देखिए आपर टाउ का dimension क्या होगा? आप सोच करके बताओ आप सोच करके बताओ यह dimension का question है कि बाई what is dimension of tau? tau का value क्या है? here भाई आप तो एक चीज़ यहां से मिलेगा कि देखिए simple principle of form of dignity लगा है कि 1 से subtract किया गया e to the power t by tau इसले इसले dimension क्या होगा? e to the power minus t by tau का dimension क्या होगा? 1 और minus t by tau का dimension होगा तो t और tau का dimension same होगा right तो since अब लिख सेकते हैं की dimension of tau क्या होगा? that of time since tau L Y R has dimension of time and hence and hence it is called time constant time constant of inductive circuit time constant of inductive circuit right? tau का हम लोग बोलते हैं tau मतलब L Y R का हम लोग बोलते हैं time constant of inductive circuit clear रही है? क्यों बोलते हैं इसले dimension? time के बराबर होता है अब देखिए हम लोग यह देखेंगे कि एक time constant में एक छोनी होता क्या है? कि एक time constant में कितनी current ग्रो होती है? अब देखिए current का explanation जाइज सी बात है यह जो graph देखेंगे अब एक चीज और स्थिना वाली बात है कि यह graph increasing है कि decreasing है? you pour the video and think yourself कि यह graph I is called to I not 1 minus E to the power minus T by tau यह increasing है कि decreasing है? 1 by E to the power minus T by tau को हम लेख सकते हैं 1 by E to the power T by tau तो time के साथ में इसका value क्या हो रहा है? घट रहा है 1 minus time के साथ में decrease हो रहा है तो इसका मतलब overall क्या हो रहा है? increase हो रहा है तो यह increasing कर रहा है हानि time के साथ में time के साथ में current का value increase करेगा ये क्लियर हो गए, ग्राप हम बात में खीचेंगे सबसे पलंग दखे कि क्या current linearly grow हो रही है तो ये linear graph तो नहीं है इसलिए number one कि in LR circuit in LR circuit current grows current grows exponentially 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 right, number two यहीं से हम लोग करें since यहीं से number one आपर करें इसको number two करते है number three हम लोग यह करें कि जब exponentially करते हैं तो यह कैसे जा रहे हैं इसको कैसे आफेंगे तो हम यह लिग रहे हैं कि if t is equal to one tau अब देखे हैं कि one tau में कितनी current if t is equal to one tau t के जगा हम लग दिये one tau तो यह क्या हो जाएगा this will give i is equal to i not i not one minus अब यह लगे t के जगा tau रखेंगे तो tau ड़ पटके one हो जाएगा e का पावर minus one तो one minus one by e this is one minus one by e और score simplify करेंगे तो तो यह e का value कितना होता है आप जनते हैं कि the value of e is याद रख लिजे e का value कितना होता है two point seven one eight और इसको याद रखने के लिए बहुत अच्छा यह है इसको आप याद कर लिए कि he carries a suitcase right he carries a suitcase he देखिए he के लिए two है यहाँ पर carriage में seven letters है a one letter और suitcase में eight letters है तो आप कभी नहीं बुलेंगे e का value e carry j suitcase और जब इसको simplify करेंगे one by e का value यह रखने तो this come to be this will be equal to i is equal to देखिए e का value यहाँ पर रख यह one by e का इसको यह simplify करेंगे तो यह sixty two point seven percent या roughly इसको यह हम लोग का सकते हैं कि this is point six three i naught right i is equal to point six three i naught इसका मक्लब क्या हुआ कि this implies that fourth point में लिचे this implies that in one time constant in one time constant in one time constant current current grows to sixty three percent of its maximum value maximum value यानि हमने क्या लखा कि one time constant में during जब इसकी time तरहेंगी बाई current exponents इली ग्रो हो रही है तो कैसे कैसे बढ़ रही है तो one time constant में one time constant में यह क्या हो रहा है 63 percent of its maximum value अपने maximum value आजे से भी अधिक पर दे 63 percent हो गई तो इस तरह से हमें लाइच करेंगे कि आप देखेंगे कि two tau में 85 percent जाती है three tau में अपना आज से यह से करके रही है five to six time में यह अपने maximum value को require कर लेती है but it never देखें इसमें क्या हो गई कि यहाँ पर जब यह रखेंगे आप ऐसे calculate कर सकते है कि number five if t is equal to two tau तो क्या हो जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा i is equal to i naught one minus अब देखें two tau हो जाएगे तो e to equal minus one by e square इसका value calculate करेंगे तो जाएगे this is roughly 0.85 of i naught ठीक है इस तरह से three tau tau four tau यह से देखेंगे कि current grow to maximum grow to maximum in five to six tau five to six time constant में current अपने maximum value को acquire कर लेती है but आप यहाँ से देखिए कि क्या यह कभी maximum value acquire कर सकती है यहाँ पर देखें यहाँ पर देखें तो इसका value क्या हो जाएगा i naught कब होगा जब यह part 0 होगा यहाँ पर i naught i-ka value i0 कब होगा जब यह part 0 हो जाएगा और यह part 0 कब होगा जब one bai t by tau का value infinity होगा दखे, theoretically हम सकते हैं, 7th point हम लोग लिख रहे हैं, कि I will be equal to I not if, क्या हो जगा है, दखे, ये तो 1 है, ये पाट 0 हो, यानि E minus T by Tau is equal to 0, यानि इसका मतलब क्या हुआ, कि दखे, 1 by T by Tau is equal to 0, इसका मतलब क्या हुआ, कि 1 by infinity, this implies that T by Tau is equal to infinity, T by Tau is equal to infinity, that is T is equal to infinity, तो current अपने maximum value को कब acquire करगी? In finite time में, तो ये हो गया हमारा, 6, 7, 8 point, current acquire its maximum value, current acquires its maximum value, at T is equal to infinity, यानि ये कभी भी अपने maximum value को नहीं acquire करेगी, इसका मतलब ये हुआ, कि ये कभी भी अपने maximum value को acquire नहीं करेगी, ठीक है? ये, one more thing, 9 point हम दखते हैं, कि current I does not depend, दखे, यहाँ पर ये देख रहे हैं, यहाँ पर ये जो I है, it does not depend on inductance A, कि I does not depend, I does not depend on inductance, inductance A, I कभी भी inductance पर नहीं depend करती है, it is same as would be resistance R alone connected to the source of MF E, जनते हैं, यह दखे, ये L पर नहीं depend करती है, ये I, I not क्या है, sorry, I नहीं, I not, जो maximum value of current है, ये L पर depending नहीं कर रहा है, देखे, यहाँ से, I not का value क्या है, I not is equal to E by R, I not is equal to E by R, तो it is independent of L, और ये L पर नहीं depend, it is as good as, कि circuit में अकेला resistance रहे, inductance रहे या न रहे, उस पर कोई अंतर नहीं पढ़ता, तो ये केवल resistance of the circuit पर depend करती है, नखी inductance पर, इस पर ये कर लिजे, अब आए, इसमें एक graph बना रखते हैं हम लो, कि कैसा होता इसका graph, हमने देखा कि, देख तो ये exponential increasing curve है, तो आईए इसको यहां से, थोड़ा सामलो, देखते हैं कि कैसा graph होगा, मालोग, suppose, this is the time, ये, t is equal to zero है, right, and this is the maximum value of current, this is the I dot, ठीक है, तो हम क्या देख रहे हैं, कि in one tau, यहां पर ये हुआ, one tau, two tau, three tau, four tau, five tau, इधर में time है, और यहां पर current है, तो क्या देख देखें कि, one tau, tau में ये maximum value का 63%, this is 0.63 I dot, right, तो one time में ये कहां पहुँच रहा है, यहां पहुँच रहा है, in one time constant, it reaches 63% of its maximum value, तो two time constant में, कहां पहुँच रहा है, ये 85 पर जा रहा है, 0.85, तो कहीं इधर आएगा ये, three time constant में, कुछ और बढ़ेगा, और ऐसा करते करते, five to six time में ये क्या होता है, तो ये क्या होगा है, exponentially growing curve है, और यहां पर आखरके, it becomes parallel to the case, ये smooth curve है, आप इसको ये कर ला है, तो current transient state में exponentially grow कर रहा है, और इसका equation होगा, i is equal to i naught, one minus e to the power minus t by tau, right, ऐसे ही होगा, तो this is the graph, okay, thank you.